उत्तर प्रदेश में लाखों की संख्या में बीएड बीटीसी अभ्यर्थी नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं। पहले ये दावा किया गया कि डबल इंजन की सरकार होगी तो विकास तेजी से होगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस तेजी से आगे बढ़ेगा। अब तो उत्तर प्रदेश में ट्रिपल इंजन की सरकार है, केंद्र में भी, राज्य में भी और यहाँ तक कि नगर निकाय में भी। बावजूद इसके भर्तियाँ लगातार फंसती जा रही हैं और नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती तो छोड़िए, जो पहले से भर्तियाँ चली आ रही हैं वो भी उसी मुहाने पर खड़ी है जहां से वो भर्तियां चली हुई थी। क्या है पूरा मामला? उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों का भर्ती का मामला एक बार फिर से जिन से बाहर आ चुका है और निश्चित तौर पर यह सीधे तौर पर नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को प्रभावित करता है, क्योंकि आप लोगों ने कई बार सुना है माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के वक्तव्य को कि जब तक पुरानी भर्तियों के मामले माननीय कोर्ट से निस्तारित नहीं हो जाते, नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का सवाल ही नहीं उठता है। अब नया क्या अड़ंगा आया है इसके बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, कुछ दिन पहले माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट के सिंगल बेंच ने उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती के चौथे लिस्ट अड़सठ सौ की लिस्ट को रद्द करते हुए पुनः रिविजिट करने के आदेश दिए थे, यानी कि लिस्ट फिर से तैयार करने के आदेश दिए थे। बड़े स्तर पर जो एक तरीके से आरक्षण विसंगतियां थीं उनकी वजह से पूरे लिस्ट को ही एक तरीके से गलत पाया और पुनः रिविजिट करने के लिए आदेश दिया था। उसी के संबंध में अभ्यर्थियों ने डबल बेंच का दरवाजा खटखटाया, जिनका नाम अड़सठ सौ में था, जाहिर सी बात है उनके अधिकारों का हनन हो रहा है, तो वो डायरेक्ट चले गए कोर्ट में इस मामले को चैलेंज करने। और वहां पर माननीय डबल बेंच ने जो सिंगल बेंच का आदेश है उसके तहत ये पूछा केंद्र राज्य सरकार से कि क्या आप जो तीन माह का समय दिया गया था आपको रिविजिट करने के लिए, क्या आप रिविजिट कर रहे हैं या फिर इसको डबल बेंच में चैलेंज करेंगे। देखिए क्या कहा है उन्होंने, क्या शिक्षक भर्ती में संशोधन होगा, कोर्ट ने पूछा है राज्य सरकार को। देखिए हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने राज्य सरकार से पूछा कि क्या सहायक शिक्षक भर्ती 2019 की 1 जून 2020 को जारी चयन सूची में संशोधन करने जा रही है। न्यायालय ने मामले की अगली सुनवाई उनतीस मई की तिथि नियत करते हुए राज्य सरकार के अधिवक्ता को इसे स्पष्ट करने को कहा है। ये स्पष्टीकरण जो कि उनतीस मई को होने वाली है सुनवाई, उससे बहुत कुछ रुख स्पष्ट होगा कि सरकार क्या सोचती है इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर के, क्या वाकई वो इसी में उलझा रहना चाहती है या फिर इस पूरे मामले को जल्द से जल्द निपटा करके नई भर्तियों के बारे में विचार करेगी। देखिए क्या कहा गया, यह आदेश न्यायमूर्ति श्री राजन रॉय व न्यायमूर्ति मनीष कुमार की खंडपीठ ने अशोक यादव व अन्य समेत कई अभ्यर्थियों की ओर से दाखिल विशेष अपीलों पर पारित किया। उक्त अपीलों में एक एकल पीठ द्वारा पारित उस निर्णय को चुनौती दी गई है जिसमें पीठ ने तीन माह में समीक्षा कर उनहत्तर हजार अभ्यर्थियों की मेरिट सूची तैयार करने के आदेश दिए थे। इसी क्रम में आरक्षित वर्ग के अतिरिक्त अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की पाँच जनवरी 2022 की चयन सूची को खारिज कर दिया था।
इसके अलावा ट्रिपल इंजन की सरकार के तहत शिक्षा मित्रों का कितना बुरा हाल है उत्तर प्रदेश में, उसका एक बयां करता हुआ आर्टिकल आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। देश में सबसे अभागे यूपी के शिक्षा मित्र। देखिए ये खबर छः साल से दस हजार रुपये मानदेय पर कर रहे हैं गुजारा, अन्य कई राज्यों में ज़्यादा मिल रहे हैं मानदेय। निश्चित तौर पर शिक्षा मित्रों के साथ बहुत गलत हो रहा है। देखिए राज्य सरकार तो अपना पलड़ा सिर्फ ये कह करके झाड़ लेती है कि शिक्षा मित्रों को परमानेंट नहीं किया जा सकता क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इनके समायोजन को रद्द कर दिया था। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इनके समायोजन को रद्द किया है कि इनको परमानेंट टीचर नहीं बनाया जा सकता। सैलरी बढ़ाना तो वो राज्य सरकार के हाथ में होता है, राज्य सरकार अगर चाहे तो इनकी सैलरी बीस हज़ार कर सकती है, लेकिन नहीं कर रही है। क्यों? क्योंकि ट्रिपल इंजन की सरकार है। विकास इतने तेजी से आगे बढ़ा है कि पता नहीं कहाँ निकल गया है उत्तर प्रदेश से, पता ही नहीं चल पा रहा है। देखिए एक बार जल्दी से देख लेते हैं। बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में दो दशक से अधिक समय से बच्चों को पढ़ा रहे उत्तर प्रदेश के एक लाख से अधिक शिक्षा मित्र पूरे देश में सबसे अभागे हैं। सर्व शिक्षा अभियान के तहत दो दशक पहले पूरे देश के करीबन साढ़े सात लाख संविदा शिक्षक शिक्षा मित्र रखे गए थे। इस दौरान कई राज्यों में ये संविदा शिक्षक पूर्णकालिक शिक्षक बन गए, तो तमाम राज्यों में इनका मानदेय बढ़ गया है। लेकिन यूपी के शिक्षा मित्र साल में ग्यारह महीने दस हजार रुपये मानदेय पर बच्चों को भविष्य संवारने में लगे हैं। पिछले तकरीबन छः साल में इनके मानदेय में कोई भी वृद्धि नहीं हुई है। महाराष्ट्र में आप देख सकते हैं बस्तीशाला शिक्षक, हिमाचल में पैट यानी प्राइमरी असिस्टेंट टीचर और मध्य प्रदेश में शिक्षक कर्मी के रूप में नियमित शिक्षक बना दिया गया है। ये पहले शिक्षा मित्र थे जिनको नियमित कर दिया गया। बिहार में 2006 में ही समायोजित कर दिया गया था और फिलहाल इन्हें 35 से अड़तालीस हज़ार रुपये मानदेय के रूप में दिया जा रहा है। और उत्तर प्रदेश में कितना दिया जा रहा है? मात्र दस हज़ार। आज आप सिलेंडर का दाम देखेंगे तो बारह सौ रुपया हो चुका है सिलेंडर का दाम, एलपीजी सिलेंडर का दाम। अब सोच लीजिए कि दस हज़ार में कोई कैसे अपना घर पूरा चला सकता है। जाहिर सी बात है आज शिक्षा मित्रों की जो एज होगी वो मैक्सिमम 40 से 50 के 55 के बीच में होंगे। इस एज में दस हज़ार में जाहिर सी बात है उनके बच्चे भी पढ़ रहे होंगे, कई शिक्षा मित्रों के बच्चे बच्चियों की शादी की एज हो गई होगी, दस हज़ार में कैसे मैनेज कर पाएंगे, ये भी बहुत बड़ी चुनौती होती है। और ये राज्य सरकार का विषय है कि अगर वो चाहे तो एक कैबिनेट मीटिंग में इसको मंजूरी दे देगी। केवल उनको परमानेंट नहीं किया जा सकता शिक्षा मित्रों को क्योंकि समायोजन रद्द किया गया था, लेकिन उनकी सैलरी बढ़ाने पर कोई भी रोक नहीं है। राज्य सरकार का विषय होता है कि वो किसको कितना सैलरी देती है, इसमें कोर्ट भी हस्तक्षेप नहीं कर पाएगी। लेकिन निश्चित तौर पर मानवता के आधार पर ही सही उनकी सैलरी बढ़ानी चाहिए। इतनी महंगाई में दस हज़ार आज के डेट में कुछ भी नहीं है, वो भी एक पूरे परिवार को पालना, ये तो बहुत बड़ी चुनौती होती है। एक बार देख लीजिए अन्य राज्यों का हाल क्या है। बिहार की अगर बात करें तो पैंतीस से अड़तालीस हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं। इसके बाद से वर्तमान में राजस्थान में नौ और अट्ठारह साल की सेवा पूरी कर चुके शिक्षा अनुदेशकों को क्रमशः उनतीस हज़ार छः सौ और इक्यावन हज़ार मासिक पारिश्रमिक, जबकि हरियाणा में गेस्ट टीचर पद पर कार्यरत संविदा शिक्षकों को चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये मिल रहे हैं। पंजाब में ग्यारह हज़ार मानदेय मिल रहा है और दस वर्षों का अनुभव रखने वाले अस्थायी शिक्षकों को नियमित करने की प्रक्रिया चल रही है। उत्तराखंड में शिक्षा मित्रों को बीस हज़ार रुपये तो पश्चिम बंगाल में पंद्रह हज़ार रुपये मानदेय दिया जा रहा है। वहीं पर सुप्रीम कोर्ट ने 25 जुलाई 2017 को एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों के सहायक अध्यापक पद पर समायोजन को निरस्त कर दिया था। उसके बाद शिक्षा मित्रों ने 12 माह का मानदेय देने, सेवा काल बासठ वर्ष करने, मानदेय बढ़ाने, निःशुल्क चिकित्सा आदि मांगों को लेकर के आंदोलन किया था, जिसके बाद प्रदेश सरकार ने अगस्त 2017 में मानदेय पैंतीस सौ से बढ़ा करके दस हज़ार रुपया कर दिया था। तो राज्य सरकार सिर्फ इसी बात के लिए पीठ थपथपा लेती है कि इनके कार्यकाल में 2017 में इनका मानदेय जो पहले 3500 था उसको लगभग तीन गुना बढ़ा करके 10,000 कर दिया गया। वो केवल ये दिखाती है कि तीन गुना हमने सैलरी बढ़ा दिया है। वो भी तो देखिए महंगाई कितनी बढ़ गई है 2017 से अब तक। 2014-15 में जो गैस का सिलेंडर साढ़े चार सौ, पाँच सौ का मिलता था, आज वो 1200 का हो चुका है। तीन गुना सिलेंडर का दाम बढ़ चुका है। इसी प्रकार से अन्य सभी चीज़ों में महंगाई है। तो निश्चित तौर पर ये एक बहुत गंभीर मुद्दा है कि शिक्षा मित्र जो वही काम कर रहे हैं जो कि एक परमानेंट टीचर करता है। ऐसा नहीं है कि आप उन्हें परमानेंट कर दीजिए और ये सब, चलिए वो ठीक है, वो आरटी एक्ट के अनुसार उनको परमानेंट किया भी नहीं जा सकता और वो अपने हिसाब से बिल्कुल सही भी है, लेकिन एटलीस्ट इनकी सैलरी बढ़ाई जानी चाहिए। दस हज़ार बहुत कम है। आज आप देखेंगे लेबर जो आ, काम कर रहे हैं वो भी चार सौ रुपया एक डे का लेते हैं, तो चार सौ गुणे तीस करेंगे तो बारह सौ रुपया, यानी आप सोच लीजिए एक शिक्षा मित्र को आप लेबर से भी कम आंक रहे हैं। ये स्थिति है उत्तर प्रदेश में शिक्षा विभाग की। भले आप परमानेंट ना करिए, लेकिन उनकी एक कम से कम सम्मानजनक सैलरी तो दीजिए, कम से कम वो समाज में अपना सर उठा करके अपने परिवार को तो पाल पाए। इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।